नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं धनु राशि मई 2023 कैसा रहेगा मई का महीना आपके लिए। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सके। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों, धनु राशि के मालिक हैं देवगुरु बृहस्पति और देवगुरु बृहस्पति फिफ्थ हाउस में है। यहाँ पर आपका स्वास्थ्य सही रहेगा, लेकिन छोटी मोटी बीमारी कुछ दिनों के लिए हो सकती है आपको। बात की जाए धनु राशि वाले विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा मई मई का महीना, तो पंचम भाव के मालिक हैं मंगल ग्रह और 11 मई को मंगल ग्रह एट हाउस में चले जाएंगे। 11 मई के पहले आपकी पढ़ाई बहुत ही शानदार रहेगी, बहुत ही अच्छी रहेगी, लेकिन 11 मई के बाद आपकी पढ़ाई अच्छी नहीं रहेगी। आपका पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, मन भटकता रहेगा। धनु राशि वालों का प्रेम प्यार कैसा रहेगा? यहाँ पर आपका प्रेम प्यार अच्छा नहीं रहेगा। 11 मई के बाद आपके रिलेशन में प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगा, लड़ाई झगड़े बन सकते हैं। वहीं बात की जाए धनु राशि वाले व्यक्तियों के वैवाहिक जीवन के बारे में, तो कैसा रहेगा आपका वैवाहिक जीवन इस मई के महीने में? सेवंथ हाउस के मालिक हैं बुध ग्रह। आपके लाइफ पार्टनर के अंदर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा रहेगा, लेकिन फिर भी आप दोनों एक साथ रहेंगे। आपका रिलेशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब नहीं रहेगा। वही बात की जाए आपका भाग्य कैसा रहेगा, धनुराशि वालों का भाग्य कैसा रहेगा? भाग्य स्थान के मालिक बनते हैं सूर्यदेव और 14 मई तक पंचम भाव में रहेंगे और वो भी उच्च के। 14 मई के बाद आपका भाग्य बहुत अच्छा रहेगा। जो भी आप करना चाहते हैं, जो भी आप काम करना चाहते हैं या फिर कहीं पैसा लगाना चाहते हैं या फिर कुछ खरीदना बेचना चाहते हैं, पूरे काम आपके अच्छे रहेंगे। आपको सक्सेस देखने को ज़रूर मिलेगा। जो भी आपको काम करना है उसमें आपको सफलता देखने को 100% मिलेगा। वहीं बात की जाए 14 मई के बाद, तो 14 मई के बाद आपके लिए समय बहुत ही अच्छा नहीं रहेगा। वही बात की जाए आपके करियर की, तो करियर के मालिक हैं बुध ग्रह। यहाँ पर आपका करियर बहुत अच्छा रहेगा। इस महीने में आपका पूरा फोकस, पूरा मन अपने काम पर रहेगा। आप अपने काम को पूरी एनर्जी के साथ करेंगे और उस काम को करने में आपको बहुत ही अच्छा लगेगा।
आपको अपने काम से तारीफ भी मिल सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं आपका मन भटकता रहेगा। आप अपने मन में सोचेंगे कि हमको और अच्छा जॉब करना है, तो ये चीज़ें आप थोड़ा सा सब्र कीजिए और माइंड को भटकने मत दीजिए, क्योंकि अगर जॉब छूटा तो आपको दूसरा जॉब मिलने वाला नहीं है अभी इस मई के महीने में। बात की जाए आपके व्यापार के बारे में तो आपका व्यापार अच्छा रहेगा, लेकिन आपको अपने व्यवहार पर विशेष ध्यान देना है, क्योंकि कभी-कभी आप ऐसी बात बोल जाएंगे कि आपसे जुड़े लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, तो इसलिए आप अपने व्यवहार पर विशेष ध्यान दें। बाकी आपका व्यापार बहुत ही अच्छा रहेगा, डेली इनकम भी आएगी। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।